नमस्कार, मैं हूं रानी रूहल और इस वक्त मैं खड़ी हूं भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में, जहां पर कला एवं संस्कृति प्रकोष्ठ ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक का आयोजन किया, जिसमें पूरे देश भर से कला एवं संस्कृति से जुड़े हुए लोगों ने शिरकत की। तो चलिए बात करते हैं यहां पर आए हुए लोगों से और जानते हैं क्या कहना है उनका इस बैठक के बारे में।
यहाँ सभी कलाकारों को आमंत्रित किया गया था। हमारे राष्ट्रीय संयोजक डॉक्टर मिथिलेश त्रिपाठी जी के माध्यम से हम लोग यहाँ पर आए हैं और हम लोग ये यहाँ प्रयास किया कि हम अपनी संस्कृति को किस तरह से और समृद्ध कर सकते हैं और संस्कृति के आदान प्रदान से पूरे विश्व में किस तरह से हम एक अद्वितीय संदेश दे सकते हैं कि आप लोग भारत आइए और अपने हमारे धर्म की तरफ देखिए, हमारी आस्था देखिए कि हम लोगों में सभी लोगों का समावेश होता है, सभी को छोटे से बड़े को हम लोग सम्मान देते हैं और हम लोग कहते हैं कि अस्मिन् सर्वाणि भूतानि आत्मैव अभ्युत्थ जानेते, अपने आप में सबको देखो और सब में ईश्वर के अंश को देखो। तो ये एक बिल्कुल मौलिक विचार है जो भारतीय संस्कृति में देखने को मिलता है, अन्य कहीं नहीं मिलता। और हम लोगों ने यहाँ ये प्रयास किया है कि अपनी संस्कृति को अगर हम और भी ज़्यादा समृद्ध करेंगे तो हमारा देश उन्नति के शिखर को छुएगा।
कला और संस्कृति हमारे देश की रिच कल्चरल हेरिटेज जो है, मूल्यों का आज की परिस्थिति में विघटन हो रहा है। तो हमारे मूल्य क्या हैं? समाज में कहीं हत्याएं हुई, कहीं बलात्कार के कांड हो रहे हैं, कहीं भ्रूण हत्या हो रही है, तो इसको हम अपना सोशो कल्चरल विंग जो है उसको स्ट्रॉन्ग बना करके जो हमारे सही में मूल्य हैं उनकी स्थापना करने की ओर हमारा कदम कैसे बढ़ सकते हैं और हमारे संगठन को जो इन मूल्यों की स्थापना करने वाले हैं, कला को बढ़ावा देने वाले, हम देखते हैं कि एक कलाकार है जो सही में पूजनीय है, सब उसको बड़ी आदर करते हैं, समाज में इज्जत करते हैं, पर उसके पास रिसोर्सेज नहीं होते कि वो कला को बढ़ा सके। तो उस क्षेत्र में हम क्या कर सकते हैं, सरकार का समन्वय कैसे हो सकता है, सहयोग कैसे हो सकता है, और पूरे प्रांतों में हमारा जो ये संगठन है देश भर में, इसको मजबूत करने के लिए क्या क्या ठोस कदम हम उठा सकते हैं, उनके बारे में चर्चा हुई।
कला को उभारने की चर्चा ये हुई है कि हर क्षेत्र में हम जिस तरह से कार्य कर रहे थे, हर कला के माध्यम से जनता के बीच जा रहे थे, और आगे अब जो योजनाएं हैं, जो Modi जी ने कार्यों की योजना बनाई है, उस योजना के ऊपर हम काम करेंगे।
इसका जो पूरा उद्देश्य यही था कि कला और संस्कृति का प्रचार प्रसार हो और कलाकारों के जो माली अवस्था उनकी जो ठीक नहीं होती है उन पर भी हम लोग थोड़ा सा ध्यान दें और सरकार के साथ समन्वय करके और भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर उन कलाकारों की स्थिति के लिए हम लोग अच्छा काम करें।
हमारी जो हज़ारों वर्ष पुरानी जो संस्कृति है, जो हमारी परंपराएं हैं, उनको और मजबूत करना, वो एक बरगद की तरह से है, उसकी जड़ें ऊपर भी हैं और उसकी जड़ें पृथ्वी में भी हैं। उनको और सिंचित करना और उनको और मजबूत करना, अब हमारी सरकार बनी है, ये सरकार का लक्ष्य है कि धर्म को, संस्कृति को, सनातन धर्म को आगे बढ़ाना और सांस्कृतिक नवजागरण आंदोलन को गति देना।
तो जैसे कि हमने बात की यहाँ पर आए हुए लोगों से, वो काफ़ी उत्साहित दिखे इस बैठक से और उन्हें पूरी उम्मीदें हैं कि भारतीय जनता पार्टी कला और संस्कृति को प्रोत्साहित करने के लिए सभी महत्वपूर्ण कदम उठाएगी। आज के लिए बस इतना ही। फिलहाल के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।